Hello friend, welcome to my channel mom kids health diary. इस चैनल में मैं प्रेगनेंसी और बच्चों के हेल्थ से रिलेटेड वीडियो पोस्ट करती हूँ। बच्चों की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगी।
मैं हूँ मधुलिका। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बच्चे के दांत निकलने के लक्षण के बारे में, दांत निकलते समय आप अपने बच्चे को क्या डाइट दें और बच्चे के दांत निकलते समय आप क्या करें। बच्चे का जब दांत निकलना शुरू होता है तो उस समय हमें उनका खास ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि उस समय बेबी में फिजिकल और मेंटल चेंजेस हो रहे होते हैं, जिससे पेरेंट्स खुश तो रहते हैं लेकिन बच्चे को होने वाली दर्द और तकलीफ़ से काफ़ी परेशान भी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, हमारे सारे वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें, जिससे सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगी। वीडियो स्टार्ट करते हैं। बच्चे के दांत निकलने के लक्षण। पहला, ज़्यादातर बच्चों के दांत निकलने के समय उन्हें दस्त या उल्टी होना एक सामान्य लक्षण है। दूसरा, बच्चे के दांत निकलते समय मसूड़ों में बहुत दर्द होता है, जिसकी वजह से बच्चा बहुत चिड़चिड़ा हो जाता है। तीसरा, बच्चे को दांत निकलते समय मसूड़े में खुजली होती है, जिसमें असहनीय दर्द भी होता है बच्चे को। चौथा, कुछ बच्चों को दांत निकलते समय बुखार भी आ जाता है, ऐसे में आपको बच्चे के हेल्थ का विशेष ध्यान रखना होगा। पांचवा, कुछ बच्चों के दांत निकलते समय स्किन पर रैशेज हो जाते हैं। यह एक सामान्य लक्षण होता है क्योंकि इस समय आपके बेबी का फिजिकल और डेवलपमेंट हो रहा होता है। छठा, दांत निकलते समय बच्चा दांत काटने की कोशिश भी करता है। दांत आते समय आपको बच्चे के डाइट का विशेष ध्यान रखना होता है। इस समय आप अपने बच्चे स्मूदी बनाकर दे सकती हैं, बॉइल्ड वेजिटेबल्स, नरम खाद्य पदार्थ जैसे डोसा या इडली, मसला हुआ आलू या चावल, दाल खिचड़ी या दही चावल, केले जैसे नरम फल, उबले अंडे एक्सेट्रा। अपने बच्चे को कुछ चीज़ें देने से बचें, जैसे पहला चिप्स और मसालेदार या नमकीन आहार, दूसरा कैंडी जैसे कठोर खाद्य पदार्थ, तीसरा नींबू और संतरे जैसे खट्टे फल। बच्चे के दांत निकलते समय क्या करें? पहला, बच्चे के दांत निकलते समय मसूड़ों में सूजन या दर्द की समस्या होती है। ऐसे में दिन में कम से कम दो बार हल्के हाथों से मसूड़ों की मसाज करें। दूसरा, बच्चे के दांत निकलते समय ठंडी चीज़ों को अपने बच्चे को दे खाने के लिए, जो उसके लिए फ़ायदेमंद होता है। ऐसे में आप उसे आप उसे थोड़ा सा दही या जूस भी दिन के समय खिला सकते हैं। दही आपके घर में जमी हो और फ्रिज में ना रखी हो और फ्रेश दही अपने बच्चे को दे खाने के। तीसरा, टीथ टीदर एक सॉफ्ट टॉय होता है जो बच्चे के चबाने पर उन्हें दर्द से राहत देता है। आप टीदर को फ्रीज में रखकर ठंडा करें और फिर उसे बच्चे को दें, लेकिन टीदर ज़्यादा ठंडी ना हो ये ध्यान दें। चौथा, बच्चे को मुलायम, साफ और गीला कपड़ा चबाने के लिए आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। ऐसा करना भी बच्चे के बच्चे को मसूड़ों में होने वाले दर्द से राहत देने में मदद करेगा।
पांचवा, दांत निकलते समय आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करवाना बिल्कुल बंद ना करें। रेगुलर फीडिंग करवाने से भी बच्चे के मसूड़ों को दर्द में आराम मिलता है। छठा, दांत निकलते समय बच्चे बेचैन हो जाते हैं, इसलिए वे अपने आसपास पड़ी किसी भी चीज़ को उठाकर मुंह में भरने लगते हैं, इसलिए इस दौरान बच्चे के आसपास के सामान पर आपको नज़र रखनी होगी। मैं उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching mom kids health diary. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक बटन को हिट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।